दोस्तों आप लोगों ने अपनी जिन्दगी में बंदुके तो जरूर देखी होगी या तो असल जिन्दगी में या फिर फिल्मों में तो जरूर देखी होगी वैसे तो बंदुकों का निर्माड आम तोरपा सुरक्षा के लिए किया जाता है पर आज कर इसका इस्तेमाल रेमिंग्टन 1859 रिवॉल्वर दोस्तों इस रिवॉल्वर का निर्माण पोलेंड में रहने वाले रिजाईस टोबैसिस नामक विक्ति ने किया था बता दे कि रेमिंग्टन 1859 रिवॉल्वर दुनिया के सबसे बड़ी रिवॉल्वर है और इसे गिनीज बूक आफ वर्ल्ड लंबी और 40 cm उची है और यह अपने शिकार को कुछी पल में धेर कर देती है रिंग शेप गन दोस्तों इस गन की नाम की तरह ही यह गन देखने में बिल्कुल किसी अंगूठी की तरह दिखाई देती है रिंग शेप गन को बढ़ते अपरादों को कम करने और लोगों की होती है जिसे की कोई भी पहन सकता है और समय पढ़ने पर अपने सुरक्षा भी कर सकते हैं आपको बता दे कि यह गन दिखने में भले ही छोटी हो मगर यह बहुत जादा ही खतरनाक है गैटलिंग गन का निर्मार सबसे पहले रशिया में किया गया है और इस गन को बनाने के लिए छे रशियन SKS राइफल्स का इस्तेमाल किया गया है छे राइफल्स को एक साथ जोडने की वज़े से ये छे गुना अधिक गोलियों की बहचार अपने दुश्मन बर करती है जिसे की कम समय में अपने दुश्मन का अधिक से अधिक नुक्सान कर सकें डग फूट गन दोस्तो इस गन के नाम की तरह ही इसका आकारवी बत्तक के पैरो की तरह है इस गन में तीन या चार नलिया होती है जो एक निश्चित आंगल में मुड़ी होती है और अगर आप चाहे तो एक ही वार में चार अलग-अलग लोगों को मार सकते हैं वो भी एक समय में दोस्तों आपने जेम्स बॉर्ण की फिल्म तो जरूर देखी होगी फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे गैजेट मात्र कुछ सेकेंड में अपना रूप बदल लेते हैं कुछ इसी तरह से ये गन भी अपना रूप बदल लेती है और इस गन में FNG का मतलब होता है फोल्डिंग मशीन गन यानि कि इस गन को आप फोल्ड कर सकते हैं और वक्त आने पर इसे बंदूग की तरह इस्तमाल भी कर सकते हैं खास तोर पर इस गन को सरकारी एजेंसी किसी सीक्रेट मिशन पर ले जाती है और उसी दोरान इसका इस्तमाल किया जाता है ग्लॉक विथ 100 राउंड ड्रम ये बंदूग देखने में जितनी अजीव लग रही है उससे कही ज़्यादा खतरनाक है ये गन सो कस्तूरों से भरी ग्लॉक गन है और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये सी 5 सेकेंड में 100 राउंड पायर करती है और इस गन में 2 मैगजीन लगे होते हैं जिसमें 50-50 गोलियां होती है और इस गन की मैगजीन फायरिंग के समय घूमते रहती है और अपने दुस्मन को सोचने तक का मौका नहीं देती है पंट गन पंट गन 19-20 शताब्दी में इस्तिमाल की जाने वाली ये सबसे बड़ी गन है इस गन का अकारा और वजन बहुत अधिक होने की वजन से इसे कोई अकेला व्यक्ती नहीं उठा सकता इसे उठाने के लिए कम से कम दो लोगों की जरूर पड़ती है और इस बंदू को आम तोर पर छोटी सी नाव पर लगाई जाती है जिसने की बत्तकों का शिकार किया जा सके अपाचे रिवॉल्वर अपाचे रिवॉल्वर को 19-20 दशक में बनाया गया था इस गन को लूइस नाम की एक व्यक्ती ने बनाया था ये गन दिखने में भले ही सामान ने है लेकिन इसको आप अपने अंगुलियों में पहन कर अपने सुरक्षा के लिए अलग-अलग सिच्वेशन के हिसाब से अलग-अलग तरह से इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि ये कभी बंदूग बन जाती है तो कभी चाकू हर्मोनिका पिश्टल इस गन को पहली नजर में देखने में लगता है जैसे कि ये गन नहीं बलकि हर्मोनिका हो 1800 के दशक में जानथन ब्राउनिंग ने इस गन को बनाया था और इस गन को बनाने का उद्देश यह था कि गन को हर एक शॉट के बाद लोड ना करना पड़े इसलिए एक स्लाइड में बहुत सारे गुला कार चेमबर बना दिये जिसमें से हर एक चेमबर में बुलेट होती है और जैसे ही गन से फायर किया जाता है तो वो स्लाइड आगे खिसक जाती है जिसके कारण गन को बिना लोड किये आप दूसरा फायर करने के लिए तयार हो सके C.I.A.S. Heart Attack Gun दोस्तों यह गन बहुत ही खतरनाक है और यह सिर्फ सिक्रिट मिशन में इस्तमान किया जाता है वैसे तो इस गन की बुलेट आइड से बनी होती है और जिसमें पॉईजन भी होता है और जैसे ही अपने शिकार में गुशती है तो इसका जहर उसके सीधे दिल पे अटायक करता है और जिसे कि उस वेक्ति को Heart Attack आ जाता है उसके बाद यह बर्फ पिगल जाती है जिसे कि कोई भी सबूत नहीं बचता है और लगता है कि जैसे Natural Heart Attack आया हो दोस्तों आप लोगों को सबसे खतना कौन सी गन लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चानल पे नए हैं तो चानल को सब्सक्राइब परके बेल अकिन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो से आप अफडेट रह सकें तो मिलता हूँ ऐसी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर गुडबाई हैंक यू झाल